नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए झारखंड के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
सीएम चंपाई बोले, देश की दिशा तय करेगा चुनाव, जून से 30 लाख परिवारों को फ्री बिजली। झारखंड के सीएम चंपाई सोरेन ने कहा है कि लोकसभा चुनाव 2024 देश की दिशा तय करेगा। झूठे आश्वासन पर वोट देने व मुद्दों की राजनीति नहीं करने वालों से सावधान रहे और चुनाव में उन्हें सबक जरूर सिखाएं। इस चुनाव में इंडिया गठबंधन झारखंड की सभी 14 सीटें जीतेगी। उन्होंने कहा है कि जून से 30 लाख गरीब परिवारों को फ्री में बिजली मिलेगी। वे राजनगर हाई स्कूल मैदान में आयोजित चुनावी जनसभा को संबोधित कर रहे थे। मुख्यमंत्री सिंहभूम संसदीय सीट से पार्टी प्रत्याशी जोबा मांझी के पक्ष में सभा को संबोधित कर रहे थे। बता दें, सीएम चंपाई सोरेन ने भाजपा पर हमला करते हुए कहा है कि वर्ष 2014 में महंगाई के नाम पर केंद्र की सत्ता संभालने वाली भाजपा सिर्फ झूठ बोलना जानती है। उस समय गैस का कीमत चार सौ रुपये थी, तब महंगाई को लेकर हाय तौबा मचाई गई और कहा गया कि जनता के खाते में पंद्रह लाख आएंगे, प्रत्येक वर्ष दो करोड़ युवाओं को नौकरी मिलेगी। जनता के अच्छे दिन आने की बात कही गई, परंतु भाजपा का सभी घोषणा पत्र सिर्फ जुमलेबाजी साबित हुआ, एक भी घोषणा पर अमल नहीं हुआ है। स्थानीय नीति व ओबीसी को भाजपा ने रोका, सीएम चंपाई सोरेन। सीएम ने कहा है कि आदिवासी मूलवासी हित में झामुमो ने स्थानीय नीति व पिछड़ा आरक्षण नीति विधानसभा से पास कर राजभवन को भेजा था, परंतु केंद्र के भाजपा सरकार के इशारे पर राजभवन ने फाइल को आगे नहीं बढ़ाया, जिसके कारण वह लागू नहीं हो सका। सीएम ने कहा है कि भाजपा ने आदिवासी मूलवासियों को धोखा देने का काम किया है, इसलिए इससे सावधान रहने की जरूरत है। वहीं सीएम चंपाई सोरेन ने कहा है कि यह चुनाव देश की दिशा को तय करेगा, इसलिए झूठ आश्वासन देने वालों से सावधान रहने की जरूरत है। पाँच वर्ष बाद मौका मिला है, इस बार जुमलेबाजों से सावधान रहे व उन्हें सबक सिखाने की जरूरत है। भाजपा झारखंड का इतिहास व भूगोल मिटाने की सोच रखती है। खुटकट्टी कानून को शिथिल कर सरांडा जंगल को भी पूंजीपतियों को देने की सोच रख रही है, इसलिए इससे सावधान रहने की जरूरत है। झारखंड कैश कांड, संजीव लाल की पत्नी रीता लाल से हुई पूछताछ। ईडी का समन मिलने के बाद झारखंड के मंत्री आलमगीर आलम के पर्सनल सेक्रेटरी संजीव लाल की पत्नी रीता लाल गुरुवार को रांची स्थित ईडी के क्षेत्रीय कार्यालय पहुंची। सूत्रों ने बताया है कि ईडी के अधिकारियों ने उनसे पूछताछ शुरू कर दी है। रुपए की बरामदगी मामले में रीता लाल को समन जारी कर पूछताछ के लिए बुलाया गया है। रीता लाल दुपट्टा से अपने मुंह को ढके हुए वकील के साथ ईडी कार्यालय पहुंची, जहां आवश्यक कागजी कार्रवाई पूरी होने के बाद रीता लाल से पूछताछ शुरू कर दी गई। सूत्रों ने बताया है कि संजीव लाल और उनकी पत्नी रीता लाल को आमने सामने बैठाकर पूछताछ की जा रही है। गौरतलब है कि ईडी ने गत 6 मई को छापेमारी के दौरान मंत्री आलमगीर आलम के पीएस संजीव लाल और उसके सहायक जहांगीर आलम के यहां से 35 करोड़ रुपए बरामद किया था।
बाबूलाल मरांडी के हेलीकॉप्टर की इमरजेंसी लैंडिंग, खराब मौसम के कारण नहीं पहुंचे दुमका। बीजेपी के झारखंड अध्यक्ष बाबूलाल मरांडी के हेलीकॉप्टर की इमरजेंसी लैंडिंग कराई गई है। बताया जा रहा है कि बाबूलाल मरांडी सरायकेला के खरसावां में चुनावी सभा करने के बाद दुमका के लिए रवाना हो रहे थे, लेकिन खराब मौसम के कारण उनके विमान की इमरजेंसी लैंडिंग जमशेदपुर के सोनारी हवाई अड्डे पर करानी पड़ी। इस कारण वे दुमका में आयोजित कार्यक्रम में वे शामिल नहीं हो सके। बता दें, जमशेदपुर के सोनारी एयरपोर्ट पर बाबूलाल मरांडी के विमान की इमरजेंसी लैंडिंग कराई गई। इसकी खराब मिलते ही बीजेपी के नेता व कार्यकर्ता एयरपोर्ट पहुंचे और लाउंज में बाबूलाल मरांडी से मुलाकात कर उनका हाल जाना। चुनाव आयोग ने दिव्यांगों और वरिष्ठ मतदाताओं के लिए किया विशेष इंतजाम। लोकसभा चुनाव के मद्देनजर चुनाव आयोग वोट प्रतिशत बढ़ाने के लिए विभिन्न तरह के प्रयास कर रहा है। इसी क्रम में अब चुनाव आयोग मतदान केंद्रों पर दिव्यांग और वरिष्ठ मतदाताओं को किसी परेशानी का सामना न करना पड़े, इसके लिए विशेष सुविधाएं उपलब्ध कराएगा। ऐसे मतदाता जो कि मतदान केंद्र आने में असमर्थ हैं, उनके लिए होम वोटिंग कराने की सुविधा मुहैया कराई जा रही है। सिर्फ यहाँ तक ही नहीं बल्कि दिव्यांग और वरिष्ठ मतदाताओं के लिए ऑटो टोटो की व्यवस्था की गई है। मतदाताओं को मतदान केंद्रों में परेशानी का सामना न करना पड़े, इसके लिए मतदाताओं के निबंधन, मतदान केंद्रों में व्हील चेयर, बैठने के लिए कुर्सियां की व्यवस्था है। मतदाताओं को इस गर्मी की चिलचिलाती धूप में खड़े न रहना पड़े, इसके लिए शेड की व्यवस्था भी की गई है। यह जानकारी झारखंड के मुख्य निर्वाचन अधिकारी के रवि कुमार ने दी है। झारखंड में बारिश से पाँच डिग्री तक गिरा पारा। राजधानी रांची समेत झारखंड के कई हिस्सों में गुरुवार को जोरदार बारिश ने पड़ रही प्रचंड गर्मी से लोगों को राहत दी है। राज्य के उन जिलों में भी बारिश हो रही है जहां पिछले कुछ दिनों से भीषण गर्मी से लोगों को बुरा हाल था। बता दें, रांची में 40 डिग्री पार पहुंच चुके तापमान को इस बारिश ने नीचे लाने का काम किया है। दोपहर करीब सवा एक बजे शुरू हुई बारिश के बाद तापमान में चार से पाँच डिग्री गिरावट की संभावना जताई गई। मौसम विभाग के अनुसार 10 मई को भी बारिश का पूर्वानुमान है। राज्य के अन्य जिलों में रामगढ़, बोकारो, देवघर, गोड्डा, साहिबगंज, दुमका कहीं कहीं बारिश ने गर्मी से राहत दिलाई है। वहीं पलामू और गढ़वा में भी तेज हवा के साथ बारिश हो रही है। बारिश से पहले रांची में भी तेज आंधी चली थी। ईडी की कार्रवाई से आलमगीर अब गठबंधन के प्रचार अभियान से दूर। चंपई सरकार में मंत्री और कांग्रेस विधायक दल के नेता आलमगीर आलम का आगे का राजनीतिक सफर आसान नहीं होगा। उनके पीए संजीव लाल व करीबी जहांगीर आलम के यहां से मिले नोटों के पहाड़ के बाद कांग्रेस के इस कदावर नेता की मुश्किलें बढ़ गई है। बता दें, सरकार में नंबर दो की पोजीशन रखने वाले आलमगीर आलम हमेशा मुख्यमंत्री चंपई सोरेन के साथ गठबंधन के कार्यक्रमों के अलावा सरकारी कार्यक्रमों में भी नजर आते थे।
गठबंधन के प्रत्याशियों के नामांकन दाखिल करने के दौरान भी उनकी मौजूदगी हर जगह देखी गई। राज्य में कांग्रेस पार्टी से संबंधित निर्णय उनके बगैर नहीं लिया जाता था। उन्हें दरकिनार करने की कोई सोच भी नहीं सकता था, लेकिन ईडी की कार्रवाई ने उन्हें भारी परेशानी में डाल दिया है। कांग्रेस के पूर्व राष्ट्रीय अध्यक्ष राहुल गांधी के झारखंड आगमन के दौरान एयरपोर्ट से लेकर चुनावी सभा में आलमगीर आलम को फटकने नहीं दिया गया। वे सार्वजनिक कार्यक्रमों से भी दूर हैं। उन्हें यहां तक हिदायत दी गई है कि वे फिलहाल कार्यक्रमों से दूरी बनाए रखें। प्रधानमंत्री का गिरिडीह दौरा अब 14 को। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का दौरा अब 14 मई को ही गिरिडीह में होना तय हुआ है। पहले यह कार्यक्रम 16 मई को प्रस्तावित था, लेकिन बुधवार की रात इसमें फेरबदल करते हुए 14 मई को सभा आयोजित की जाने की जानकारी दी गई है। बता दें, इसी दिन प्रधानमंत्री बनारस लोकसभा सीट से अपना नामांकन भी दाखिल करेंगे। गिरिडीह के बिरनी में आयोजित हो रहे कार्यक्रम के लिए प्रभारी नियुक्त किए गए जमुआ विधायक केदार हाजरा के अनुसार प्रधानमंत्री 14 मई को दोपहर बाद करीब एक बजे बिरनी प्रखंड के पेसम स्थित अड़वार मैदान में सभा को संबोधित करेंगे। कार्यक्रम की तिथि में फेरबदल की वजह से सभा की तैयारियां तेज कर दी गई है। मैदान में पंडाल बनाने का भी काम शुरू कर दिया गया है। अक्षय तृतीया पर देवघर में खास तैयारी। अक्षय तृतीया इस बार 10 मई शुक्रवार को है। इस दिन खास महत्व है। देवघर बाबा नगरी में इस शुभ दिन पर कई धार्मिक अनुष्ठान होंगे। मंदिर प्रबंधन ने इसकी तैयारी भी शुरू कर दी है। बाबा को महास्नान कराने के बाद महाश्रृंगार किया जाएगा। शाम सात बजे से मंदिर में पूजा शुरू होगी। मान्यता है इस दिन धातु खासकर सोना खरीदने का खास महत्व है। ऐसा कहा जाता है कि इस दिन खरीदारी करने से धन की वृद्धि होती है। बता दें, झारखंड के बाबा मंदिर में इस तिथि का खास महत्व है। ऐसे तो बाबा बैद्यनाथ का हर दिन श्रृंगार होता है और इसके बाद पूजा की जाती है, लेकिन इस खास तिथि पर बाबा भोलेनाथ का महाश्रृंगार किया जाएगा। इसके लिए मंदिर प्रबंधन ने तैयारी शुरू कर दी है। धनबाद में आंधी के साथ बारिश, कई जगहों पर गिरे पेड़। मौसम ने गुरुवार को अचानक करवट ली है। दोपहर बाद अढ़ाई बजे अचानक घने बादलों के आने से दिन में ही अंधेरा छा गया। अंधेरा इतना था कि गाड़ियों से लेकर दुकानों तक में लाइटें जलनी पड़ी। इसके बाद आंधी के साथ झमाझम बारिश हुई। घंटे भर तक यही स्थिति बनी रही। मूसलाधार बारिश और तेज हवाओं से जनजीवन अस्त व्यस्त रहा। शहर में कई जगह जल जमाव हो गया। वहीं कई जगह पेड़ व पेड़ों की डालियां गिरने से लोगों को परेशानी का सामना करना पड़ा। बता दें, मौसम बदलने के साथ ही जिलों में 50 से 60 किलोमीटर प्रति घंटा की रफ्तार से हवाएं भी चली है। दुमका में नकली मसाला बनाने वाले कंपनी का भंडाफोड़। बड़ी खबर दुमका से है, जहां दुमका जिले के हंसडीहा थाना क्षेत्र में खाद्य सुरक्षा विभाग की ओर से बड़ी कार्रवाई करते हुए गुप्त सूचना के आधार पर नकली मसाला तैयार करने वाली कंपनी पर छापेमारी किया गया। पुलिस ने बड़ी मात्रा में नकली हल्दी और धनिया का पाउडर जब्त किया है। बताया जा रहा है कि हंसडीहा थाना क्षेत्र में सिंथेटिक कलर मिलाकर हल्दी एवं धनिया पाउडर तैयार कर छोटे छोटे हटिया बाजारों में खपाए जाने की सूचना मिल रही थी।
इसी सूचना पर खाद्य सुरक्षा पदाधिकारी अमित कुमार राम अपने टीम के साथ हंसडीहा निवासी व्यापारी कमलेश वेद के आवास पर छापेमारी किया। इस दौरान 4000 किलोग्राम नकली हल्दी और धनिया का पाउडर बरामद किया गया। फूड सेफ्टी पदाधिकारी ने मसाला पाउडर का सैंपल लेकर जांच के लिए अपने साथ ले गई है। देवेंद्र महतो की याचिका पर सुनवाई आज। जेल में बंद झारखंडी भाषा खतियान संघर्ष समिति के रांची लोकसभा के प्रत्याशी देवेंद्र नाथ महतो की जमानत याचिका पर शुक्रवार को न्यायिक दंडाधिकारी की अदालत में सुनवाई के लिए सूचीबद्ध है। उसको लालपुर पुलिस ने तीन मई को समाहरणालय परिसर से नामांकन भरने से पूर्व गिरफ्तार कर जेल भेज दिया था। उसकी गिरफ्तारी लालपुर थाना कांड संख्या दो सौ इक्यावन बाई दो हज़ार इक्कीस के तहत की गई है। गिरफ्तारी के बाद 6 मई को जमानत की गुहार लगाते हुए याचिका दाखिल की गई है। उस पर जेपीएससी परीक्षा परिणाम के विरोध में नारेबाजी एवं प्रदर्शन करने, कार्यालय के घेराव करने के लिए उकसाते हुए बैरिकेडिंग तोड़कर पुलिसकर्मियों के साथ धक्का मुक्की करने का आरोप है। नामांकन के पूर्व सीता सोरेन ने गुरुजी से लिया आशीर्वाद। अपने नामांकन से एक दिन पूर्व दुमका से भाजपा प्रत्याशी सीता सोरेन अपने ससुर और गुरुजी शिबू सोरेन से मिली और आशीर्वाद लिया। यह मुलाकात दुमका के खिजुरिया गांव स्थित आवास पर हुई। इस दौरान सीता सोरेन के देवर और मंत्री बसंत सोरेन भी मौजूद थे। इस मुलाकात के बारे में जब सीता सोरेन से पूछा गया तो बताया कि यह उनका ही आवास है, उन्होंने ही इसे बनवाया है। अपने आवास पर आकर गुरुजी और बसंत सोरेन से मुलाकात करना सामान्य बात है। बसंत सोरेन से मुलाकात के दौरान क्या बात हुई, इस बात को सीता सोरेन ने टाल दिया। उन्होंने कहा है कि अपना आवास है तो आना ही होगा ना, आते जाते रहते हैं अपने आवास पर। शुक्रवार को नॉमिनेशन है, इसकी तैयारी के लिए आए थे। सीता सोरेन ने बताया कि शुक्रवार की सुबह ग्यारह बजे वे अपना नामांकन दाखिल करेंगी। झारखंड के संताल परगना में 10 मई को स्टार प्रचारकों का जमावड़ा। लोकसभा चुनाव 2024 में गोड्डा, दुमका और राजमहल सीट के लिए शुक्रवार को भाजपा और झामुमो के प्रत्याशियों के नामांकन में पार्टी के दिग्गजों का जुटान होगा। संताल परगना की तीनों सीटों पर नामांकन को लेकर गहमागहमी रहेगी। दोनों ही दलों की ओर से शक्ति प्रदर्शन की तैयारी है। गोड्डा और दुमका में भाजपा प्रत्याशियों के नामांकन में रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह शामिल होंगे। वहीं इस क्रम में रक्षा मंत्री दुमका के यज्ञ मैदान में सीता सोरेन के पक्ष में जनसभा को संबोधित करेंगे। वहीं राजनाथ गोड्डा लोकसभा सीट से भाजपा प्रत्याशी डॉक्टर निशिकांत दुबे के पक्ष में रोड शो को संबोधित कर रवाना करेंगे। वहीं दूसरी ओर विपक्ष झामुमो ने भी अपने प्रत्याशियों के नामांकन में स्टार प्रचारकों को उतार दिया है। दुमका लोकसभा सीट से झामुमो प्रत्याशी नलिन सोरेन और राजमहल सीट से विजय हांसदा के पक्ष में चुनावी जनसभा को संबोधित करने मुख्यमंत्री चंपाई सोरेन और झामुमो के स्टार प्रचारक कल्पना सोरेन पहुंचेंगी।
कॉलेजों में इंटर की पढ़ाई को लेकर उहापोह, कहीं हो रहे नामांकन तो कहीं बंद। रांची विश्वविद्यालय के अंतर्गत आने वाले अंगीभूत कॉलेजों में इंटरमीडिएट की पढ़ाई बंद किए जाने की सूचना से नए सत्र में नामांकन को लेकर उहापोह की स्थिति बनी हुई है। कॉलेजों में पहले की तुलना में सीटें घटा दी गई है। बावजूद रांची विश्वविद्यालय के कई कॉलेजों में नामांकन फिलहाल बंद है। वहीं संबद्ध अल्पसंख्यक कॉलेज प्रवेश ले रहे हैं। बता दें, नई शिक्षा नीति के तहत पिछले साल सरकार ने फैसला लिया था कि तीन चरण में डिग्री कॉलेज में इंटर की पढ़ाई को बंद किया जाएगा। धन्यवाद।